हेलो दोस्तों, RKMixEntertainment चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज खेले गए Pakistan Vs South Africa के बीच में सेकंड ट्वेंटी ट्वेंटी match में साउथ अफ्रीका ने टॉस जीतते हुए पहले गेंदबाजी का फैसला किया और पाकिस्तान को बल्लेबाजी का न्योता दिया। और दोस्तों, साउथ अफ्रीका का ये फैसला उनके हक में भी साबित हुआ, क्योंकि साउथ अफ्रीका ने पाकिस्तान को 20 ओवरों में 7 विकेट खोकर केवल 144 रन बनाने दिए और साउथ अफ्रीका ने उसके जवाब में 16.2 ओवरों में केवल 4 विकेट खोकर 145 रन बना लिए और ये सेकंड ट्वेंटी ट्वेंटी match 6 विकेटों से अपने नाम कर लिया और तीन ट्वेंटी ट्वेंटी की सीरीज में एक एक से बराबरी भी कर ली, क्योंकि जो पहला ट्वेंटी ट्वेंटी था वो पाकिस्तान ने जीता था। दोस्तों दोस्तों अब मैं बताता हूँ आज के पूरे match में क्या-क्या हुआ। दोस्तों, आज साउथ अफ्रीका ने टॉस जीतते हुए पहले गेंदबाजी का फैसला किया और पाकिस्तान को बल्लेबाजी का न्योता दिया। पाकिस्तान की टीम जब पहले बल्लेबाजी करने पिच पर उतरी तो पाकिस्तान की जो शुरुआती झटके थे वो काफ़ी जल्दी लग गए। पाकिस्तान का पहला विकेट पाकिस्तान के कुल स्कोर 10 रन पर गिरा, जो कि बाबर आजम के रूप में था। बाबर आजम ने आउट होने से पहले 4 गेंदों पर 5 रन बनाए एक चौके की मदद से और वो प्रीटोरियस की गेंद पर एलबीडब्ल्यू आउट हुए। उसके बाद पाकिस्तान का दूसरा विकेट पाकिस्तान के कुल स्कोर 36 रन पर गिरा, जो कि हैदर अली के रूप में था। हैदर अली ने आउट होने से पहले 11 गेंदों पर 10 रन बनाए दो चौकों की मदद से और इनका विकेट फिलकुआओ ने लिया। उसके बाद पाकिस्तान का तीसरा विकेट पाकिस्तान के कुल स्कोर 48 रन पर गिरा, जो कि तलात के रूप में था। तलात ने आउट होने से पहले 7 गेंदों पर 3 रन बनाए और बिना कोई चौका और बिना कोई छक्के के, और इनका विकेट शमसी ने लिया। इसके बाद पाकिस्तान का चौथा विकेट पाकिस्तान के कुल स्कोर 93 रन पर गिरा, जो कि इफ्तिखार अहमद के रूप में था। इफ्तिखार अहमद ने आउट होने से पहले 21 गेंदों पर 20 रन बनाए दो चौकों की मदद से और इनका विकेट प्रीटोरियस ने लिया। इसके बाद पाकिस्तान का पांचवा विकेट पाकिस्तान के कुल स्कोर सत्तानवे रन पर गिरा, जो कि रिजवान के रूप में था। दोस्तों, रिजवान ने आउट होने से पहले पाकिस्तान की तरफ से सबसे हाईएस्ट रन बनाए। उन्होंने 41 गेंदों पर अर्धशतकीय पारी खेलते हुए 51 रन बनाए, 6 चौके और एक छक्के की मदद से, और इनका विकेट भी प्रीटोरियस ने लिया। इसके बाद पाकिस्तान का छठा विकेट पाकिस्तान के कुल स्कोर 126 रन पर गिरा, जो कि खुशदिल रूप के रूप में था। खुशदिल ने आउट होने से पहले 18 गेंदों पर 15 रन बनाए दो चौकों की मदद से और ये विकेट भी प्रीटोरियस ने ही लिया। इसके बाद पाकिस्तान का सातवां विकेट पाकिस्तान के कुल स्कोर 126 रन पर ही गिर गया, जो कि मोहम्मद नवाज के रूप में था। दोस्तों, मोहम्मद नवाज ने आउट होने से पहले 2 गेंदें खेली और बिना कोई रन बनाए पवेलियन लौट गए और दोस्तों इन्हें भी प्रीटोरियस ने बोल्ड किया।
पाकिस्तान की तरफ से फ़हीम अशरफ 12 गेंदों पर धुआंधार 30 रन बनाकर लास्ट तक नोट आउट रहे। उन्होंने अपनी पारी में दो चौके और दो छक्के लगाए और उनके साथ उस्मान कादिर चार गेंदों पर चार रन बनाकर नोट आउट रहे। उन्होंने भी कोई चौका और कोई छक्का नहीं लगाया। इस प्रकार पाकिस्तान की टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवरों में सात विकेट खोकर 144 रन बना पाई और साउथ अफ्रीका के सामने जीत के लिए 145 रनों का टारगेट रखा। दोस्तों, आज साउथ अफ्रीका की बॉलिंग काफ़ी अच्छी रही, स्पेशली बात करें तो प्रीटोरियस की तरफ से। दोस्तों, साउथ अफ्रीका के बॉलर्स में स्मट्स ने चार ओवर में 20 रन देकर जीरो विकेट लिए। प्रीटोरियस ने सबसे अच्छी गेंदबाजी करते हुए चार ओवर में 17 रन देकर पांच विकेट लिए और ग्लेंटन स्टरमैन ने दो ओवर में 28 रन देकर जीरो विकेट, सिपामला ने तीन ओवर में उनतीस रन देकर जीरो विकेट, फिलिकुआओ ने तीन ओवर में इकतीस रन देकर एक विकेट और शमसी ने चार ओवर में सोलह रन देकर एक विकेट। इस प्रकार पाकिस्तान ने पहले खेलते हुए साउथ अफ्रीका के सामने 145 रनों का टारगेट रखा। दोस्तों, साउथ अफ्रीका की टीम जब 145 रनों का टारगेट लेकर पिच पर उतरी तो हालांकि उनके पहले दो विकेट काफ़ी जल्दी गिर गए, लेकिन उसके बाद साउथ अफ्रीका की टीम ने अपनी मंशा साफ जाहिर कर दी कि वो किसी भी हाल में पहला ट्वेंटी ट्वेंटी हारने के बाद ये match नहीं हारेंगे। दोस्तों, साउथ अफ्रीका जब 145 रनों का टारगेट लेकर पिच पर उतरी तो उनका पहला विकेट साउथ अफ्रीका के कुल स्कोर चार रन पर ही गिर गया, जो कि जानेमन मलान के रूप में था। जानेमन मलान ने आउट होने से पहले दो गेंदों पर चार रन बनाए एक चौके की मदद से और इन्हें शाहीन अफरीदी ने बोल्ड किया। उसके बाद साउथ अफ्रीका का दूसरा विकेट साउथ अफ्रीका के कुल स्कोर 21 रन पर गिरा, कि जो कि जे जे स्मट्स के रूप में था। दोस्तों, जे जे स्मट्स ने आउट होने से पहले आठ गेंदों पर सात रन बनाए एक चौके की मदद से और इनका विकेट भी शाहीन अफरीदी ने ही लिया। उसके बाद एक अच्छी पार्टनरशिप हुई तीसरे विकेट के लिए। साउथ अफ्रीका का तीसरा विकेट साउथ अफ्रीका के कुल स्कोर अट्ठानवे रन पर गिरा, जो कि रिजा हेंड्रिक्स के रूप में था। दोस्तों, रिजा हेंड्रिक्स ने आउट होने से पहले काफ़ी अच्छा खेलते हुए केवल 30 गेंदों पर धुआंधार बयालीस रन बनाए तीन चौके और तीन छक्के की मदद से और इनका विकेट उस्मान कादिर ने लिया। उसके बाद साउथ अफ्रीका का चौथा विकेट साउथ अफ्रीका के कुल स्कोर 105 रन पर गिरा, जो कि पीटे वैन बिलजोन के रूप में था। पीटे वैन बिलजोन ने धुआंधार खेलते हुए ही बत्तीस गेंदों पर बयालीस रन बनाए तीन चौके और दो छक्कों की मदद से और इनका विकेट मोहम्मद नवाज ने लिया। दोस्तों, इसके बाद साउथ अफ्रीका का कोई विकेट नहीं गिरा और साउथ अफ्रीका छह विकेटों से ये match आराम से जीत गई। साउथ अफ्रीका की तरफ से डेविड मिलर 19 गेंदों पर शानदार 25 रन बनाकर लास्ट तक नोट आउट रहे और उन्होंने अपनी पारी में दो चौके और एक छक्का लगाया और उनके साथ हेनरिच क्लासन भी लास्ट तक नॉट आउट रहे। उन्होंने भी नौ गेंदों पर सत्रह रन बनाए तीन चौकों की मदद से और ये भी लास्ट तक नॉट आउट रहे। इस प्रकार साउथ अफ्रीका की टीम ने 16.2 ओवर में चार विकेट खोकर 145 रन बना डाले और शानदार छह विकेटों से ये match जीत लिया और इस सीरीज में भी एक एक से बराबरी कर ली। दोस्तों, आज पाकिस्तान की बॉलिंग बैटिंग की तरह ही रही, ना बैटिंग चली और ना बॉलिंग चली। पाकिस्तान की तरफ से बॉलर्स ने शाहिद अफरीदी ने तीन ओवर में एक मेडन देते हुए अठारह रन दिए और दो विकेट, हारिस रऊफ ने दो ओवर में छब्बीस रन देकर जीरो विकेट, मोहम्मद नवाज ने चार ओवर में सत्ताईस रन देकर एक विकेट, फाहिम अशरफ ने दो ओवर में सत्रह रन देकर जीरो विकेट, उस्मान कादिर ने चार ओवर में तिरतालीस रन देकर एक विकेट, इफ्तिखार अहमद ने एक पॉइंट दो ओवर में चौदह रन देकर जीरो विकेट लिए। दोस्तों, इस प्रकार Pakistan Vs South Africa के सेकंड ट्वेंटी ट्वेंटी match में साउथ अफ्रीका ने छह विकेटों से ये match जीत लिया और इस सीरीज में भी एक एक से बराबरी कर ली। दोस्तों, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड्स रिलेटिव हर जगह इसे मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर करें ताकि उनको भी आज के इस match के बारे में पूरी जानकारी मिल सके। और दोस्तों, कमेंट बॉक्स में आप पाकिस्तान की तरफ से कौन सा player man of the hero रहा और कौन सा player man of the zero समझते हैं आप अपनी नज़र में, उसका नाम लिखना ना भूलें। और साउथ अफ्रीका की तरफ से कौन सा player man of the hero रहा और कौन सा player man of the zero रहा, उसका भी नाम जरूर लिखे दोस्तों। और दोस्तों, इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।